इस बार होली पर लगने जारा सो साल बाद चंदर ग्रहन का साया। पांच राश्यों के लिए बहुती शुब संके देर आईए। होली पर तु चंदर ग्रहन लगेगा और इसके ठीक 14 दिन के अंदर ही सुर्य ग्रहन भी लगेगा। ये दोनों ही खगोली गटनाएं पास में मिलने के चलते हैं कुछ ऐसी राश्या हैं जिन पर बहुती घंबीर प्रभाव पढ़ने वाले हैं। हालांकि कुछ राश्यों के लिए ये चंदर ग्रहन और होली का प्रभाव अच्छा साबित होगा। आईए दोस्तों देखते हैं एक एक करके सभी राश्यों के लिए ये चंदर ग्रहन केसा रहने वाला है और कुछ जोतिशिय उपाई भी मैं आपको बताऊंगा जिने करके आप चंदर ग्रहन के नकरात्मक प्रभाव से चुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले बात करें किन पाँच राश्यों के लिए ये चंदर ग्रहन बहुत ही शुब संकेत लेकर आ रहा हैं। और चंदर ग्रहन ये दोनों एक ही दिन पढ़ने के कारण इसका प्रभाव कुछ राश्यों पर सकारात्मक तो कुछ पर नकारात्मक पड़ेगा। सबसे पहले बात करें किन-किन राश्यों के लिए लाब दायक और अच्छा रहेगा ये चंदर ग्रहन। नमबर बन पर हैं मेश राशी जो तीशी है सास्तर की गणना के मताबिक मेश राशी के जातकों पर चंदर ग्रहन का प्रभाव सुब साबित होगा। आपको अपने कारियों में सफलताएं मिलेगी धनलाब के विशेश आवशर प्राप्त होंगे नोकरी और व्यापार में आपके सभी प्रियास फली बूत होंगे। भाग्यका आपको अच्छा साथ मिलेगा आपके मान समान में व्रद्धी होगी। चलिया अगली रासी आती हैं वरिशब रासी। अगली रासी आती हैं धनूरासी। आप उस काम में अवश्य सफल होंगे। नोकरी पेसा जातकों को नई नोकरी मिलने के अवसर दिख रहे हैं भोतिक सुक सुईधाओं में भी बडोत्री होगी। और अगली भाग्यसाली रासी हैं दोस्तों मकर रासी। मकर रासी के जातकों के लिए भी ये साल का पहला चंदरगर्ण शकरात्मक परभाव लेकर आ रहा है। धनलाब के अच्छे योग बन रहे हैं। मान समान और आत्म विश्वास में बडोत्री होगी। आपको अचानक से कहीं से धनलाब भी हो सकता है। तो ये तो वो भाग्यसाली राशियां जिन पर चंदरगर्ण का बहुती शुब परभाव रहने वाला है। आईए एक के करके सभी बाराई राशियों को भी देख लेते हैं कि कुछ राशियों का मन परिषान रह सकतां, कुछ राशियों को सावधान रहने की जरूत हैं और क्या-क्या उपाए करने चाहिए कि इन रासि के जापकों को। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको बताया कि ये चंदरगहन भारत में आंसिक रूप से दिखाए देगा इस वज़े से इसका शूतक काल तो मान्य नहीं होगा लेकिन गोचर के हिसाब से मिन रासी में सुर्य और राहू और चंदरबा की यूती ये चंदरगहन का निर्मान करेग वरिश रासी वाले जातकों को थोड़ी बहुत कारिस्थल पर परिश्टानी आ सकती है हालांकि आपके लिए भी अच्छा ही रहने वाला है आप सुबह किसी छोटी बच्ची को कन्या को भोजन करा दे तो इससे आपको लाब मिलेगा बिथुन रासी जातकों के लिए भी य चंद्रगहन का असर ठीक रहेगा शेहत का थोड़ा ध्यान रखे हालांकि क्योंकि शेहत पर थोड़ा नकारात्मक असर पर देंके आसार दिख रहे हैं आपके लिए सलाह है सुर्य के बीज मंतर का जाप करें आपको लाब मिलेगा कन्या रासी वाले जातकों को इस चंद्र चंद्रगहन के नकारात्मक प्रभावं से भी चुटकारा मिलेगा अगली रासे आती है तुला रासी तुला रासे के जातकों के लिए भी ये ग्रहन थोड़ा ठीक नहीं है इस दोरान जातकों की शेहत पर नकारात्मक असर पर सकता है आप गरीबु को भोजन कराएं इससे आपको लाब मिलेगा और अगली रासे आती है दोस्तों वरिशक रासी वरिशक रासे वाले जातकों के लिए हालांकि ये चंद्रगहन थोड़ा ठीक ठाक रहेगा नोक्रे में कारिस्थल में थोड़ा परिवर्तन हो सकता है आप सुबह बजरंग बान का पाठ करें इससे आ आपको लाब मिलेगा चलिए अगली रासे आती है मकर रासी मकर रासे के जातकों को आर्थे खानी उठानी पर सकती है और सुबह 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 सुर्य को जल अरपित करें और चंद्रबा के बीजवंतर का चाप करें तो लाब मिलेगा और अगली रासे आती दोस्तों कुम् अत्मक परभाऊं से मुक्ति मिलेगी और अंतिम रासे आतिम मिन रासे के जातकों के लिए ग्रहन ठीक रहेगा मातापिता की शेहत का थोड़ा ध्यान रखें और आप भी ब्रिश्पती के बीजवंतर का जाप करें गायों को भोजन अवश्य कराएं इससे आपको चंदरगहन का राशियों पर परभाव आपको जरूर जानने मिला होगा और बे ऐसी एस्ट्रोजी जानकारियां रासेफल देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल DLS News को सस्क्राइब करके बेल आइकों दबा देना क्योंकि हमारे चैनल पर और भी डेली काम की खबरें मुक्य समचार सर परकारी योजनाओं की जानकारी बड़े अपडेट भी आपको मिलते रहते हैं बाकी इस वीडियो को लाइक और शेयर करना कमेट बॉक्ष में जय चैंदर देवाई नमध जरूर लिख दीजेगा धन्यवाद दोस्तूं